जय हिंद दोस्तों। तो फाइनली Assam Rifles के तरफ से आप सभी के लिए नई भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है और ये नोटिफिकेशन आज ही जारी किया गया है। और आप सभी को बता दें 1380 पोस्ट पर जो है आपका ये वैकेंसी जारी किया गया है। तो आज की इस वीडियो में इसी भर्ती के बारे में आपको बताने वाले हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट Assam Rifles की नई भर्ती का इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली जो है आपका नई भर्ती आ चुका है और इसका नोटिफिकेशन भी आज जारी किया गया है। तो इस वीडियो में आपको सभी जानकारी देखने को मिलेगा और इसमें काफ़ी सारे पोस्ट है, जैसे कि पहले 2021 में जो भर्ती आया था वही सभी पोस्ट जो है इस भर्ती में भी आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और ये नोटिफिकेशन आप सभी को बता दें आज ही जारी किया गया है सुबह के समय में। और ये एक शॉर्ट नोटिस है, आप सभी को बता दें ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है। फुल नोटिफिकेशन आपको 15 दिन के अंतर्गत जो है देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये शॉर्ट नोटिस जो है आज जारी किया गया है और आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं office of the director general Assam Rifles Shillong. और यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो आपका भर्ती आया है ये Assam Rifles technical and tradesman recruitment rally 2022 आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताए थे कि 2022 में Assam Rifles की नई भर्ती आने वाला है और फाइनली जो है आपका ये भर्ती आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे बताया गया है Assam Rifles technical and tradesman recruitment rally 2022 is tentatively schedule from 1 सितंबर 2022, यानी कि जो इसका रैली कंडक्ट होगा वह 1 सितंबर से होगा। ये टेंटेटिव डेट है, कंफर्म डेट नहीं है। ये जो है रिक्रूटमेंट रैली का डेट यहाँ पे बताया गया है। इसके बाद आप सभी देखेंगे onward for enrolment into group B and group C post against 1380 vacancy. दोस्तों जो आपका इसमें वैकेंसी रहेगा वह group B and group C post के लिए रहेगा, यानी कि इसमें काफ़ी सारे पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि 2021 में जो भर्ती आया था आप सभी को पता होगा, उसमें भी group B and group C का पोस्ट आया था, तो उसी तरह से इसमें भी काफ़ी सारे पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। और जो टोटल पोस्ट आपका रहेगा 1380 जो है पोस्ट पर आपका रहने वाला है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे application are invited from eligible candidate male and female for the trade या पोस्ट एज मेंशन्ड बिलो। दोस्तों इस भर्ती के अंतर्गत मेल एंड फीमेल दोनों फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे और यहाँ पे जो पोस्ट आपका रहने वाला है उसका भी डिटेल्स इस शॉर्ट नोटिफिकेशन में दिया गया है। तो आप सभी यहाँ पर देखेंगे ब्रिज एंड रोड का पोस्ट है जिसमें 17 आपका पोस्ट रहेगा। इसके अलावा जो कलर का पोस्ट है इसमें दो सौ सतासी आपका पोस्ट है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे रिलीजियस टीचर का जो पोस्ट है 9 इसमें रखा गया है। ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन का जो पोस्ट है इसमें 729 पोस्ट रखा गया है, सबसे ज़्यादा इसी के अंतर्गत पोस्ट है ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन का जो पोस्ट है। इसके अलावा रेडियो मैकेनिक का 72 पोस्ट आपका रखा गया है। आर्मर का जो है 48 पोस्ट रखा गया है। लेबर लेबोरेटरी असिस्टेंट का जो है 13 पोस्ट है।
इसके अलावा नर्सिंग असिस्टेंट का आपका 100 पोस्ट है। इसके अलावा वेटनरी फील्ड असिस्टेंट का 10 पोस्ट है। इसके अलावा आया पैरामेडिकल का 15 पोस्ट है और वाशर मैन का जो है 80 पोस्ट है। तो यहाँ पे वाशरमैन यानी धोबी इसे हिंदी में बोलते हैं, तो इसका 80 पोस्ट यहाँ पे रखा गया है। तो आप सभी देख सकते हैं ये सभी जो है आपका पोस्ट इसमें रहने वाला है। तो क्लर्क के अंतर्गत भी काफ़ी अच्छा पोस्ट है। इसके अलावा रेडियो एंड लाइन जो ऑपरेटर है इसमें भी ज़्यादा पोस्ट दिया गया है, नर्सिंग असिस्टेंट और वाशरमैन। तो दोस्तों ये जो है आपका पोस्ट का डिटेल्स दिया गया है, ये सभी पोस्ट रहेंगे और इसमें संख्या जो है ये आपका रहने वाला है। टोटल की बात करें तो 1380 है। इसके बाद आप सभी यहाँ पर देखेंगे बताया गया है the aspirant are hereby advise to regularly visit the Assam Rifles officially website for other details and submission of online application. इसका जो फॉर्म है आपका ऑनलाइन अप्लाई किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे बताया गया है vacancy are tentatively is subject to variation, the Assam Rifles has the right to make any changes in the advertisement या cancel it without assigning any reason. तो दोस्तों ये बताया गया है कि ये जो इसमें कुछ भी चेंजेज किया जा सकता है आने वाले समय में Assam Rifles के द्वारा, पूरा राइट है Assam Rifles के पास। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है आप सभी यहाँ पर देखेंगे ये शॉर्ट एक नोटिस है, ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है। और यहाँ पे बताया गया है कि इसकी जो भी जानकारी है ये Assam Rifles का ऑफिशियली वेबसाइट पर जो है दिया जाएगा। तो दोस्तों अभी जो है ये शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर इसका फुल नोटिफिकेशन कब आएगा। तो दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आपको 15 दिन के अंतर्गत देखने को मिल जाएगा, क्योंकि सबसे पहले जो इसका फुल नोटिफिकेशन है वह रोजगार समाचार पत्र में जारी किया जाएगा, यानी कि जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आता है प्रत्येक सप्ताह में, आप सभी को पता होगा, उसी न्यूज़पेपर में इसका फुल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। उसके बाद Assam Rifles का ऑफिशियली साइट पर जारी कर दिया जाएगा। जब रोजगार समाचार पत्र में आएगा उसी समय जो है Assam Rifles का ऑफिशियली साइट पर भी फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा। Then उसके बाद आप सभी इसकी ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना शुरू कर देंगे, यानी कि ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें आपको ये वैकेंसी जो है 15 दिन के अंतर्गत देखने को मिल जाएगा, यानी कि आप सभी को बता दें 10 मई के पहले, 10 मई 2022 के पहले जो है इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हो जाएगा। और इसका जो रैली आपका होने वाला है, यानी कि जो आपका पीटी पीएसटी 1 सितंबर 2022 से कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों आप सभी के लिए ये गुड न्यूज़ है अगर आप Assam Rifles की तैयारी कर रहे हैं। हालांकि मैंने पहले भी आप सभी को बताए थे कि Assam Rifles की नई भर्ती आने वाला है, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट को फेंक भी लग रहा था, लेकिन आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं आपकी भर्ती आ चुका है। अब आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का सवाल होगा कि इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, इसमें एज लिमिट क्या रहेगा, हाइट क्या रहेगा। तो दोस्तों इसकी कंप्लीट डिटेल्स जो है हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो अगर आप सभी इसकी कंप्लीट डिटेल्स जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें जितने भी पोस्ट है सभी पोस्ट के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट और हाइट सभी डिटेल्स बताऊंगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको सभी डिटेल्स इसकी जो है देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इससे जो भी रिलेटेड अपडेट आएगा इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।